हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Episode 2 की शुरुआत में सुइंग और युनशेंग डिजाइन हाउस आए होते हैं। सुइंग कहने लगती है कि मैं ग्लास हाउस देखने के लिए गई थी। सबसे पहले तो हमें घर की मेन स्ट्रक्चर यानी ग्लास को प्रिजर्व करना होगा, सिर्फ छोटे मोटे चेंजेस की ही जरूरत है। पीटर लू जो कि इस शो का एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर होता है वो कहने लगता है कि टीवी पर छोटे मोटे चेंजेस दिखाई नहीं देंगे। सुइंग कहती है लेकिन ऑनर की रिक्वेस्ट ये है कि वो अपने घर को बस रेनोवेट करवाना चाहते हैं, काम ज्यादा नहीं है, मैं इसे बहुत ही थोड़े वक्त में पूरा कर सकती हूँ। पीटर लू युनशिंग से पूछता है कि तुम इसी ग्लास हाउस में रहते हो? तो युनशिंग कहते हैं कि नहीं, मैं हॉस्पिटल के डॉम में रहता हूँ और कभी-कभी यहाँ पर आता हूँ। पीटर लू कहने लगते कि तुम्हारे और मीसू की लव स्टोरी ने मुझे बहुत इंस्पायर किया है, मेरे पास एक आइडिया है, हम इस घर की सिक्स्थ एनिवर्सरी के लिए एक स्पेशल एडिशन शूट करेंगे, सिर्फ तुम्हारी और मीसू की लव स्टोरी की याद में। सुइंग कहती है कि इसकी कोई जरूरत नहीं है। पीटर लू कहने लगता है कि इस प्रोग्राम की रेटिंग्स तो बहुत ही ऊपर चली जाएंगी क्योंकि इतने साल डॉक्टर यंगशन सिर्फ मीसू की याद में ही सिंगल रहे हैं। पीटर लू की ये सब बातें सुनकर युनशन बहुत ही ज्यादा इरिटेट हो रहा होता है। सुइंग कहती कि छह साल पुरानी चीजों की हाइप क्रिएट नहीं करो वरना मैं ये प्रोजेक्ट छोड़कर चली जाऊंगी। ये सुनकर युनशन को अच्छा लगता है। फिर जब ये दोनों वापस जा रहे होते हैं तो सुइंग से पूछती है कि रेनोवेशन के अलावा तुम्हारी कोई और रिक्वेस्ट भी है, वो क्या है? युनशन कहता है कि मैं अपने ग्लास हाउस में हर दिन रेनबो को देखना चाहता हूँ, क्या तुम्हें भी लगता है कि मैं पागलों जैसी बात कर रहा हूँ? सुइंग कहने लगती है कि रेनबो का बनना एक नेचुरल प्रोसेस है, लेकिन जो तुम कह रहे हो वो बात है तो अनरियलिस्टिक। युनशिंग कहता है कि ये पछतावा कंसीडर होता है क्योंकि मैं इसको हकीकत में नहीं ला सकता। सुइंग कहती है कि डिजाइनर होने की हैसियत से मैं अपने क्लाइंट की हर रिक्वेस्ट को पूरा करने की कोशिश करूंगी। तो युनशिंग हंसते हुए कहता है कि मैं मजाक कर रहा था, आपको इस बात को तो सीरियस नहीं लेना चाहिए। ये सुनकर सुइंग भी हंसने लगती है। अब युनशिंग इसको इसके स्टूडियो ड्रॉप करके चला जाता है। इसके असिस्टेंट बताती है कि ये चेन है और ये न्यू इंटर्न है। सुइंग पूछती है कि तुम्हारा मेजर क्या है, तो ये कहता है कि विजुअल कम्युनिकेशन। सुइंग इससे पूछते है कि हम अपने रूम के अंदर रेनबो को कैसे देख सकते हैं। चेन बहुत ही कंफ्यूज दिखाई दे रहा होता है। तो सुइंग कहती है कि मेरी रिक्वायरमेंट ये है कि मैं रूम के अंदर से रेनबो को देखना चाहती हूँ और तुम तीन बजे ये काम करके मेरे पास लेकर आओगे। चेन बहुत सारे पेजेस पर रेनबो के डिफरेंट डिजाइन प्रिंट करके ले आता है। सुइंग के देख के कहने लगती कि मेरा स्टूडियो इतना अमीर नहीं है जितने तुमने डिजाइन प्रिंट कर लिए हैं। तो चेन कहने लगता है कि बाकी मैंने अपनी यूएसबी में सेव किए हैं। अभी इसके लैपटॉप से अपनी यूएसबी कनेक्ट कर देता है। इसकी यूएसबी को देखकर सुइंग को एक आइडिया आता है। फिर सुइंग युनशेंग को एक एडवांस लाइट शॉप में ले आती है और यहाँ पर ये युनशेंग को तरह तरह की लाइट्स दिखा रही होती है जिसके जरिए से रूम के अंदर रेनबो क्रिएट किया जा सकता है। अब यहाँ पर अचानक से लाइट चली जाती है। सुइंग तो बहुत ज्यादा डर गई होती है।
युनशिंग इसके पास बैठकर कहने लगता है कि क्या तुम्हें डर लग रहा है? तो सोइंग कहती है कि नहीं। युनशिंग कहते है कि ठीक है, फिर मैं देख कर आता हूँ, लेकिन ये युनशिंग को जाने से रोक लेती है और कहने लगती है कि क्यों ना मैं भी तुम्हारे साथ चलूँ। तो युनशिंग कहता है कि मैं अकेले ही चला जाता हूँ। युनशिंग कहते है कि इसकी जरूरत नहीं है, फिर ये अकेले जाने लगता है। ये इसके जब पीछे आने लगती है, एक जगह पर इसकी स्कर्ट फंस गई होती है, जब ये इसको निकालती है तो यहाँ पर एक लाइट जल जाती है। ये दोनों इस लाइट को देखने के लिए बैठ जाते हैं। ये एक सेंसर लाइट होती है। जब ये लोग क्लैप कर रहे होते तो लाइट जल रही होती है। युनशिंग कहते हैं कि तुम यहाँ पर मेरा वेट करो, मैं आता हूँ। तो सोइंग कहती है हम यहाँ पर बैठकर किसी के आने का इंतजार कर सकते हैं और हम यहाँ पर बैठकर क्लैपिंग गेम खेलते हैं जब बचपन में खेला करते थे। फिर ये दोनों इसी तरह से बैठ कर क्लैपिंग गेम खेलने लगते हैं। युनशिंग कहने लगता है कि क्या तुमने उन दो बच्चों की कहानी सुनी है जो कि क्लैपिंग गेम के बाद गायब हो गए थे? ये सुनते ही सुइंग जोर जोर से क्लैपिंग करती ताकि लाइट बंद ना हो और फिर चीख मारकर अपने कानों पर हाथ रख लेती है। अब इन दोनों में से किसी ने भी क्लैपिंग नहीं की होती और लाइट खुद ब खुद ही जल जाती है और ये दोनों एक दूसरे को देखकर कहने लगते हैं कि अभी किसने क्लैप किया है। फिर यहाँ पर एक आदमी आकर कहता है कि मैंने क्लैप किया था और फिर इसके साथ ही शॉप की लाइट्स फिर से जलने लगती हैं। अब सोइंग वापस जाने लगती है तो युनशिंग देखता है कि इसकी शर्ट फट गई है। ये सोइंग को रोकता है और अपनी शर्ट उतार कर सोइंग को दे देता है। लास्ट टाइम युनशिंग ने सेयुंग को ट्यूलिप का सीड दिया होता है तो अब ये घर पर आकर एक जार में ट्यूलिप का सीड लगा लेती है। जैसे ही युनशिंग अपने रूम में दाखिल होता है तो जांगी इससे बात करने के लिए आने लगता है। तो युनशिंग कहता है कि आज मैं बहुत ही थक गया हूँ। तो जांगी से पूछता है कि तुमने आज क्या किया है? युनशिंग कहता है कि आज मैं लैंप मार्केट में शॉपिंग करने के लिए गया था। तो जांगी कहता है कि वहाँ पर लाइट्स और म्यूजिक भी होगा और उसके साथ वहाँ पर तुम दोनों अकेले थे, सुनने में काफी रोमांटिक लग रहा है। युनशिंग कहता है कि वो सिर्फ डिजाइनर है जो कि मेरे घर को रेनोवेट करने में मेरी मदद कर रही है। जांगी कहता है कि तुम बहुत ही बोरिंग हो। आज चैन अपना काम लेकर सुइंग के पास आता है जो कि इसी लैंप को देखे जा रही होती है। चैन सुइंग से कहता है कि क्या कल युनशेंग सेटिस्फाई हो गए थे लाइट्स को देखने के बाद? सुइंग इसको बताती है कि वहाँ पर कुछ लाइट्स इस तरह की थी जिसकी वजह से ब्रेकर ट्रिप कर गया था। चैन पे ये लैंप उठाकर लेकर जाने लगता है तो सोइंग कहती है कि इस लैंप को छोड़ दो और फिर सोइंग युनशिंग से मिलने के लिए हॉस्पिटल आ जाती है। युनशिंग कहते है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? तो सोइंग कहती है कि मैं तुम्हारी शर्ट वापस करने के लिए आई हूँ। सोइंग इसकी टेबल पर पड़े हुए लंच को देखती है तो कहती है कि क्यों ना मैं आपको कहीं खाना खिलाने के लिए ले चलूं। तो युनशिंग टाइम को देखते हुए कहता है कि मैं आपको अपने कैफेटेरिया का खाना खिलाता हूँ। और फिर ये दोनों हॉस्पिटल कैफेटेरिया में खाना खाने के लिए आ जाते हैं। जांगजी जैसे इन दोनों को खाना खाते हुए देख रहा होता है तो इनके पास आकर बैठ जाता है और युनशिंग से पूछने लगता है कि ये कौन है। तो युनशिंग इसको बताता है कि यही मेरे घर की डिजाइनर है। जांगी तो सुइंग को देख के एक्साइटेड हो गया होता है और ये सुइंग को अपने हॉस्पिटल का स्पेशल मीट पाई खाना सिखा रहा होता है और ऐसा करते हुए सुइंग और युनशिंग के कपड़े गंदे हो जाते हैं। युनशिंग तो ये देखकर हंसने लगता है और फिर ये सुइंग से कहता है कि क्या तुम मेरे डोम में कपड़े चेंज करना चाहोगी? सुइंग इसके लिए मान जाती है और फिर युनशिंग इसको अपने डोम में ले आता है। युनशिंग इसको कपड़े देने के बाद खुद जांगी के रूम में चला जाता है। फिर जब ये अपने ड्रेस को ड्राई कर रही होती है तो इसकी नजर मीसू और युनशिंग की फोटो पर पड़ती है और ये इसको देखने के लिए आ जाती है और सोचने लगती है कि मीसू ने यकीनन एक अच्छी जिंदगी गुजारी होगी। घर आने के बाद सुइंग बहुत ही ज्यादा टेंशन में अपने घर में इधर उधर फिर रही होती है और कह रही होती है कि आखिर मैंने उसकी रेनबो वाली रिक्वेस्ट क्यों मानी। फिर सुइंग अपने फोन पर इस ट्यूलिप के सीड वाले जार को रख कर बैठ जाती है और उसे पूछ रही होती है कि तुम्हें मुझे बताओ कि मैं आखिर एक रेनबो कैसे क्रिएट करूं। इस जार के अंदर जो कलरफुल बॉल्स होते हैं वो फोन की लाइट्स की मदद से एक खूबसूरत रेनबो क्रिएट कर रहे होते हैं। ये देखकर सुइंग को आइडिया मिल जाता है। अगले दिन सुइंग जब अपने स्टूडियो पहुंचती है तो इसके एम्प्लॉय युनशंग का रीसेंट इंटरव्यू देख रहे होते हैं, जिसमें इंटरव्यूअर युनशंग से इस घर की खराबियों के बारे में सवाल पूछ रहा होता है और युनशंग ने जो कुछ कहा होता है उस पर ऑडियंस बहुत ही ज्यादा हेट कमेंट्स कर रही होती है सुइंग के लिए कि ये बहुत ही खराब डिजाइनर है। ये देखकर सुइंग को बहुत ही बुरा लगता है। अब यही इंटरव्यू हॉस्पिटल में बैठकर युनशंग भी देख रहा होता है, लेकिन युनशंग ये देखकर सोचने लगता है कि इसने तो ऐसी कोई भी बात नहीं की थी और ये सारी एडिटिंग पीटर लू ने करवाई होती है। अब शुआन पीटर लू से बात करने के लिए आती है। शुआन इससे कहती है कि तुम क्या कर रहे हो, तो ये इसको कमेंट्स दिखाकर कहने लगता है कि क्या तुमने इससे पहले इतने ज्यादा कमेंट्स देखे हैं किसी वीडियो पर। शॉन कहने लगती है कि अगर तुम अपने शो के अच्छे रिजल्ट चाहते भी हो तो तुम्हारे अंदर क्या मॉरल वैल्यूज नाम की भी कोई चीज है। पीटर लू कहने लगता है कि तुम काम डाउन हो जाओ, तुम भी जानती हो कि पिछले चंद सालों में मार्केट कितनी बुरी चल रही है, हमें इसमें सर्वाइव करने के लिए कुछ तो करना होगा ना। शॉन कहने लगती है कि अब ये शो किस तरह का हो जाएगा, तुमने जो कर दिया है, और क्या तुम जानते भी हो कि इन दोनों को इस शो पर बुलाना मेरे लिए कितना मुश्किल था। पीटर लू कहते हैं कि मैं तो यही चाहता था, क्यों ना हम एक स्क्रिप्ट लिखें जिसमें काफी मजेदार ट्विस्ट भी हो। शॉन कहती कि मैं तुम्हें कुछ भी नहीं समझा सकती और ये कहकर ये यहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ युनशंग सुइंग को मैसेज कर रहा होता है कि प्रोडक्शन टीम ने गलत एडिटिंग करके क्लिप को इस तरह से दिखाया है, लेकिन ये सुइंग को मैसेज नहीं कर पा रहा होता। इतने में जेंगी इसके पास आता है और उसको दिखाता है कि इस वीडियो की वजह से सभी लोग ग्लास हाउस की क्वालिटी के बारे में बात कर रहे हैं और सुइंग को बहुत ही ज्यादा हेट मिल रही है। ये देखकर युनशंग परेशान हो जाता है और दूसरी तरफ शुआन अब अपनी एडिटिंग टीम के साथ क्लिप्स को ठीक करने की कोशिश कर रही होती है। युनशंग शॉन से मिलने के लिए आता है। शॉन कहती है कि ये मेरी गैर जिम्मेदारी का नतीजा है, तो युनशंग कहता है कि मुझे एक रीजनेबल जवाब चाहिए। शॉन कहती है कि इस क्लिप में गलत एडिटिंग की गई है, लेकिन तुम फिक्र नहीं करो, आइंदा आने वाली हर वीडियो को मैं खुद चेक किया करूंगी ताकि आइंदा इस तरह की एडिटिंग ना हो। युनशंग कहता है कि मैं तुमसे ये पूछने के लिए नहीं आया हूँ, छह साल पहले क्या हुआ था। शॉन कहती है कि तुम किस बारे में बात कर रहे हो। ये इसको अपना फोन दिखाकर कहने लगता है कि आखिर छह साल पहले सुइंग ने ग्लास मटेरियल ही क्यों चूज किया था। शॉन कहती कि इसकी बहुत सारी वजूहात थी, लेकिन ग्लास का इफेक्ट काफी अच्छा था। तो युनशंग कहता है कि मैं पुराना इंटरव्यू देखना चाहता हूँ। फिर शॉन युनशंग को इंटरव्यू दिखाने के लिए ले आती है। इस इंटरव्यू में तो सुइंग कहती है कि ग्लास को मेन मटेरियल के तौर पर इसलिए इस्तेमाल किया जा रहा है क्योंकि मैं कम वक्त में बहुत अच्छा इफेक्ट हासिल करना चाहती हूँ ताकि मैं अपने क्लाइंट की विश को पूरा कर सकूं। ये देखकर युनशंग इमोशनल हो जाता है। शॉन इसको बताती है कि मुझे सुइंग ने ये पार्ट इंटरव्यू में ऐड करने से मना किया था। और फिर हमें पुराना दिखाया जाता है जब युनशंग मीसू के साथ यहाँ से चला जाता है तो शुआन सुइंग से कहती है कि अब मुझे समझ में आ रहा है कि तुमने ग्लास को क्यों यूज किया है, क्योंकि तुम चाहती हो कि ये दोनों जल्द से जल्द उस घर में रहने के लिए चले जाएं। सुइंग कहने लगती है कि मीसू की कंडीशन काफी क्रिटिकल है, ग्लास की मदद से हमें सिर्फ एक से डेढ़ महीना लगेगा। और सुइंग शॉन से कहती है कि तुम ये टाइम वाली बात इंटरव्यू में नहीं करना क्योंकि इसको सुनकर मीसू को अच्छा नहीं लगेगा। और युनशंग को ये वजह जानकर बहुत ही खुशी होती है कि सीयू ने ये सब कुछ सिर्फ मीसू की खातिर किया था। इसी मोमेंट पर Episode 2 खत्म हो जाती है।